दोस्तों अगर आप numerology सीखना चाहते हैं,
अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं, यदि आप कुंडली सीखना चाहते
यदि आप Vastu सीखना चाहते हैं,
दोस्तों इसके हर एक सेक्शन में 60-60 वीडियो मिलेंगे। दोस्तों कभी भी जो आप सिग्नेचर करते हैं उसको सिग्नेचर करने के बाद, जैसे संजीव झा है तो संजीव झा ने अगर सिग्नेचर किया तो इस सिग्नेचर, जैसे कि आप देख रहे हैं सिग्नेचर है, तो ये सिग्नेचर को कभी भी बीच से कट करने का कोशिश ना करें। अगर, अगर आप करते हैं तो ऐसा सिग्नेचर आप बहुत जल्दी बदल लें, ये बुरा होता है, ये आपकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। अगर आप कोई भी अगर नाम लिखते हैं, जैसे हम अपना सिग्नेचर किए सी झा, तो इसको बीच से हम नहीं कट कर सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो ऐसा कभी ना करें। हाँ, दूसरा सिग्नेचर एक हम बात करते हैं, क्योंकि दूसरा सिग्नेचर की अगर हम बात करते हैं तो दूसरा सिग्नेचर को कभी भी सिग्नेचर जो करते हैं ये तोड़ मरोड़ के, मतलब कि हटा हटा के सिग्नेचर, जैसे कि एस ये लिखे, उसके बाद एन, इसके बाद जे एच, ऐसा सिग्नेचर कभी नहीं करें। ये सिग्नेचर भी आपको अपने लाइफ में बुरा दे सकता है। तीसरा सिग्नेचर है कि कोई भी आदमी, जैसे हमने बताया कि संजीव झा जो किए, ऐसा सिग्नेचर बहुत अच्छा होता है, पहला वर्ड बड़ा और तीन छोटा, इसको लिखकर दो लाइन से काट देना, एक बीच से काट देना और फिर एक नीचे लाइन देना, तीन लाइन नहीं दो लाइन से अगर आपने काट दिया, तीसरा का मीनिंग अलग हो जाता है। आ, दो लाइन से अगर काट दिया, एक बीच से और अगर नीचे से अगर आपने एक डॉट दे दिया, तो भी ऐसा सिग्नेचर कभी ना करें। ये चीज बहुत बुरा करेगा आपकी लाइफ में, क्योंकि ये सब आदमी जो होते हैं वो अपने आप में उलझे हुए होते हैं, और ये भगवान ना करे कि किसी के साथ में ऐसा हो, ऐसे आदमी आ, अपने लाइफ की पूरी जिंदगी जी भी नहीं पाते हैं ज़्यादातर। तो आ, ये चीज़ जो है, अगर आप ऐसा सिग्नेचर करते हैं तो सबसे पहले अपने सिग्नेचर को चेंज करें। अगर अलग अलग लिखते हैं या बीच से कट कर, बीच से कट कर देते हैं तो ये सिग्नेचर बुरा होता है। एक सिग्नेचर की और हम बात करते हैं, जैसे संजीव झा है तो इन्होंने लिखा एस पूरा लिख दिया, ठीक है, और कोई एक अक्षर लिखा, ये, ये सिग्नेचर जैसे कि लास्ट का इन्होंने कैसे भी घुमाकर और ए दो वर्ड इनका दिख रहा है, दो वर्ड, जैसे कि एस पूरा अच्छा तरह से दिख रहा है आपको और ए भी पूरा अच्छे तरह से दिख रहा है, ये बहुत अच्छा है अगर ऐसा सिग्नेचर का है। और इसी में अगर इसको आप एक लाइन नीचे दे देते हैं और दो डॉट दे देते हैं, दो डॉट अगर दे दिए तो ये ये सिग्नेचर बहुत खराब होता है। ऐसा सिग्नेचर अगर आपका है तो ऐसी सिग्नेचर ना करें तो ही अच्छा होगा हमारे हिसाब से। या आप किसी सिग्नेचर एक्सपर्ट से भी मिल सकते हैं। हम आप बात करते हैं अगले सिग्नेचर की।
कि अगर कोई भी संजीव झा का ही सिग्नेचर लेते हैं, अगर इन्होंने सिग्नेचर किया कि कोई भी अक्षर घुमा घुमा के घुमा घुमा कर इन्होंने लिखा, ठीक है, और इनके अपने नाम से ही वो अक्षर अच्छे तरह से दिख रहा है कि एस लिखा, एन लिखा, जे लिखा, जो भी लिखा, और झा तक इन्होंने लिखा और घुमा घुमा के मिल, मिला रहे हैं, ये पूरा सिग्नेचर इन्होंने लिखा और, और टोटल जो अक्षर है वो बराबर है, मतलब कोई एस बड़ा है या छोट सब छोटा है ऐसा नहीं, टोटल वर्ड जो है एक ही लाइन में एक ही क्रम में अगर सजा हुआ है तो भी ऐसा सिग्नेचर ना करें। इनके नीचे अगर एक लाइन खींच देते हैं तो भी ना खींचे, ऐसा सिग्नेचर कभी ना करें। कोई वर्ड बड़ा या छोटा सिग्नेचर में जरूर करें, उसको क्रिएटिव सिग्नेचर करें तो ये अच्छा होता है। अगर ऐसा सिग्नेचर अगर आप कर रहे हैं तो हम, आ, हम आपसे निवेदन करते हैं कि ऐसा सिग्नेचर ना करें, ये आपके लिए बहुत बुरा हो सकता है। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा ले। हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में। धन्यवाद।